हेलो एवरीवन, आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं stomach pain के ट्रीटमेंट के बारे में, यानी कि अगर आपको पेट दर्द होता है तो काफ़ी यूज किया जाने वाली medicine के बारे में हम इस वीडियो में बताएंगे, जो कि stomach pain में दी जाती है एंड काफ़ी पॉपुलर होती है, ठीक है, पेट दर्द में दी जाती है। ठीक है दोस्तों, चलिए दोस्तों बात करते हैं stomach pain जो होता है क्या कारण होता है, जो हमारे पेट में दर्द होते हैं उसके बारे में बताएं हम। कॉजेज़ क्या होते हैं? इनडाइजेशन की समस्या होती है, जैसे कि आपका भोजन या फूड क्या होता है डाइजेस्ट नहीं होता आपके स्टमक में, तो उस कंडीशन में पेट दर्द का एक कारण होता है। कॉन्स्टिपेशन की शिकायत होती है तो उस कंडीशन में भी होता है, जैसे कि कब्ज़ बनी रहती है तो हमें पेट में दर्द होता है। डायरिया, वहीं पे डायरिया की बात करें, अगर डायरिया होता है जिसको दस्त बोलते हैं, लूज मोशन बोलते हैं, तो उस कंडीशन में काफ़ी पेन होने लगता है पेट में, ठीक है, ये इसके कारण भी होते हैं। वहीं पर दोस्तों गाल स्टोन की बात हम करें, यानी कि आपके पित्त की थैली में स्टोन हो जाता है, पथरी हो जाती है, तो उस कंडीशन में काफ़ी पेन होता है आपको, ठीक है। वहीं पर दोस्तों किडनी स्टोन हो जाती है, आपके किडनी में स्टोन हो जाता है तो उस कंडीशन में भी पेट में आपके दर्द होता है, पेट के हिस्से में काफ़ी दर्द होने लगता है, ठीक है दोस्तों। जीआरडी भी एक पेट दर्द का कारण होता है, जिसको gastro oesophageal facial facial reflux disease बोलते हैं, जिसमें दोस्तों क्या होता है, आपका जो स्टमक का एसिड होता है आपके फूड पाइप में यानी कि इसोफेगस फेजिस में आने लगता है, जिस कंडीशन में हमें हार्ट बर्न होने लगता है, सीने में जलन होने लगती है, पेट में दर्द होने लगता है, तो ये भी एक कंडीशन होता है पेट दर्द के। वहीं पर दोस्तों अल्सर की शिकायत भी होती है तो पेट में दर्द होता है। या दोस्तों जो लोग ओवर ईटिंग कर लेते हैं, ज़्यादा खाना खा लेते हैं पेट भर के ओवर ईटिंग, तो भी एक समस्या होती है जिससे खाना क्या होता है डाइजेशन नहीं होता है और डकारें आने लगती है, तो एक पेट दर्द का कारण होता है, ठीक है दोस्तों। वहीं पर बात करें हम बैक्टीरिया, अगर हमारे बॉडी में बैक्टीरिया का इन्फेक्शन या वायरल का इन्फेक्शन संक्रमण हो जाता है या पैरासाइट इन्फेक्शन हो जाता है, जिस जिस कंडीशन में हमें पेट का पेट में दर्द होने लगता है, ठीक है, या फूड पॉइजनिंग की एक भी समस्या होती है, ये भी एक समस्या होती है पेट दर्द की, ठीक है दोस्तों। अब बात करें दोस्तों कौन सी medicine पेट दर्द में की जाती है, कौन कौन सी medicine दिया जाता है, ठीक है, उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। पहली medicine है दोस्तों ड्रोटिन एम टैबलेट। ड्रोटिन एम जो होता है जिसमें drotaverine hydrochloride and mefenamic acid होती है, ठीक है दोस्तों। जो ड्रोटिन एम टैबलेट होती है एब्डान एब्डोमिनल पेन में दिया जाता है, यानी कि पेट में अगर दर्द होती है तो उस कंडीशन में दिया जाता है। पेट की आ, साइड में दर्द होता है या बॉडी में दर्द होता है या जॉइंट पेन होता है पेट की वजह से, तो उस कंडीशन में दिया जाता है। रीनल कोलिक पेन में दिया जाता है, यानी कि आपके आ, क्या होता है किडनी में क्या होता है स्टोन हो जाता है जिसको पथरी बोलते हैं, तो उस कंडीशन में इसका उपयोग किया जाता है। अगर ज़्यादा स्टोन पेन होता है किडनी पेन, तो उस कंडीशन में ड्रोटिन एम एक ड्रोटिन टैबलेट आता है, इंजेक्शन आता है जो कि ड्रोटावेरिन होती है, जिसमें वो डायरेक्ट इंजेक्शन देते हैं तो तुरंत राहत मिल जाती है दस से पंद्रह मिनट में किडनी स्टोन से, ठीक है। डिसमेनोरिया में दे सकते हैं इसको दोस्तों, जो कि मेंस्ट्रुअल पीरियड होती है, जो कि महिलाओं में काफ़ी पेन होता है जब पीरियड आता है, तो उस कंडीशन में इसका उपयोग कर सकते हैं।
वहीं पर बात करें दोस्तों आ, दूसरी medicine बस्कोगैस्ट, जो कि दोस्तों जिसमें हायोसिन ब्यूटाइल ब्रोमाइड टेबलेट होती है, ठीक है दोस्तों। ये एक एंटीकोलिनर्जिक medicine होती है, ठीक है, जिसका दोस्तों उपयोग एब्डोमिनल क्रैम्प यानी कि जो आपके पेट या इंटेस्टाइन के जो मसल्स होते हैं उसमें ऐंठन हो जाती, क्रैम्प्स हो जाते हैं, ऐंठन सी दर्द होती है, मरोड़न सी दर्द होती है, तो उस कंडीशन में बस्कोगैस्ट टेबलेट का उपयोग कर सकते हैं। या दोस्तों इंडाइजेशन या इरिटेबल बाउल सिंड्रोम होती है, यानी कि खाना नहीं पचता है तो पेट काफ़ी दर्द होता है, गैस बनती है, तो उस कंडीशन में दिया जाता है। वहीं पर दोस्तों क्या होता है, मेंस्ट्रुएशन में भी दिया जाता है बस्कोगैस्ट, ये तुरंत राहत देता है, स्पेशलिस्ट पेन एब्डोमिनल पेन के लिए दिया जाता है, ठीक है। जिन महिलाओं का पीरियड होता है, दर्द होने लगता है, तो उस कंडीशन में दे सकते हैं, ठीक है दोस्तों। इसके डोज के बारे में बात करें दोस्तों तो 20 से 40 एम जी दे सकते हैं, ठीक है। ये बच्चों में इसको अवॉइड करना नहीं देना है, ठीक है। अब बात करें तीसरी medicine जो होती है diclofenac सोडियम होती है। diclofenac सोडियम जो होती है दोस्तों, इसका उपयोग बॉडी पेन में दिया जाता है, जॉइंट पेन में दिया जाता है, यानी कि जॉइंट में पेन होता है तो उस कंडीशन में दिया जाता है, मांसपेशियों में दर्द होता है, आपकी बॉडी में इन्फ्लामेशन हो जाता है, स्वेलिंग हो जाती है, तो उस कंडीशन में दिया जाता है। पेट के किसी भी भाग में अगर दर्द होता हो जाता है तो उस कंडीशन में इसका उपयोग कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। इसका जो डोज होता है आपको 50 एम जी दिन में 2 से 3 बार ले सकते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं दोस्तों चौथी medicine जो होती है मेफ्टाल स्पास। मेफ्टाल स्पास जो होती है दोस्तों, इसमें mefenamic acid and dicyclomine hydrochloric acid होती है। इसका कंपोजिशन होता है जो मेफ्टाल स्पास टैबलेट होता है, ठीक है। डाइसाइक्लोमिन दोस्तों होता है एंटी स्पास्मोडिक ड्रग होती है होती है एंड मेफिनामिक जो होती है analgesic, antipyretic and weaker anti inflammatory drug होती है, ठीक है दोस्तों। वहीं पर दोस्तों बात करें इसके उपयोग के बारे में तो मेंस्ट्रुएशन पीरियड में दिया जाता है, यानी कि मेंस्ट्रुअल पेन होता है, यानी कि जिन महिलाओं को आप आ, क्या होता है पीरियड आता है तो पेन होता है, ऐठन सी मरोड़न सी, तो उस कंडीशन में दिया जाता है, ठीक है। क्रेम हो जाता है, ऐठन सी दर्द हो जाती है एब्डोमिनल में, तो उस कंडीशन में दिया जाता है। साथ ही साथ अगर बॉडी में फीवर हो जाता है और बॉडी पेन हो जाती है तो उसमें भी राहत देता है, ठीक है। ये इसके उपयोग होते हैं। इसके डोज के बारे में बात करें दोस्तों तो एक एडल्ट डोज जो होती है दिन में 2 से 3 बार दे सकते हैं कंडीशन के अकॉर्डिंग, ठीक। पांचवी medicine है दोस्तों pan 40 tablet. Pan 40 एक एंटा एसिड टैबलेट होती है, ठीक है। एसिड रिलेटेड डिजीज़ में दिया जाता है, यानी कि कभी कभी आपके स्टमक में ज़्यादा एसिड बनने लगती है इंटेस्टाइन में, स्टमक में, तो क्या होता है हमें पेट दर्द की काफ़ी समस्या होती है, जिसमें दोस्तों क्या होता है सीने में जलन होने लगती है, ज़्यादा एसिड बनने लगती है, तो उस कंडीशन में पेप्टिक अल्सर हो जाता है, जिसमें पेट में क्या होता है घाव बन जाते हैं, किसी इन्फेक्शन की वजह से भी होता है या नॉर्मल कंडीशन में भी, तो pan 40 tablet का उपयोग किया जाता है ज़्यादा गैस जिन लोगों को बनता है, ठीक है। आज की वीडियो।